कार्यक्रम में आप सभी श्रोताओं का बहुत बहुत स्वागत है। आज इस कार्यक्रम में हमारे मेहमान हैं डॉक्टर गौरव गुप्ता। डॉक्टर गौरव गुप्ता शहर के जाने माने ऑर्थोपेडिक और जॉइंट रिप्लेसमेंट सर्जन है और आज एक बहुत ही महत्वपूर्ण दिवस पर हम आपसे बातचीत कर रहे हैं। आज मनाया जा रहा है विश्व आर्थराइटिस दिवस। आज जानेंगे आर्थराइटिस क्या है, कितने प्रकार का आर्थराइटिस होता है, किन किन को ये रोग हो सकता है, क्या इसके प्रमुख लक्षण हैं, जांच किस तरह से की जाती है, इसका उपचार क्या है और बचाव हम कैसे कर सकते हैं। डॉक्टर गौरव गुप्ता, आपका बहुत बहुत स्वागत है आज के इस कार्यक्रम में।
जी धन्यवाद।
डॉक्टर गौरव गुप्ता, सबसे पहले तो हमारे श्रोताओं को यही बताएं कि ये जो विश्व आर्थराइटिस दिवस है ये क्यों मनाया जाता है, इसके पीछे क्या प्रमुख उद्देश्य है?
देखिए, आजकल आर्थराइटिस की समस्या काफ़ी आम है, बुजुर्गों के साथ साथ युवाओं में भी काफ़ी देखने को मिल रही है। तो इन सभी बीमारियों और समस्याओं पे ध्यान आकर्षित करने के लिए ये दिवस मनाए जाते हैं। तो इसी तरीके से जो 12 अक्टूबर का दिन है वो विश्व आर्थराइटिस दिवस के रूप में मनाया जाता है, ताकि उस पर ज़्यादा से ज़्यादा अवेयरनेस क्रिएट किया जा सके।
आर्थराइटिस बहुत ही एक सामान्य रोग भी कह सकते हैं, इसके बारे में जानकारी है हमारे श्रोताओं को, फिर भी आपसे हम जानना चाहते हैं कि एक आम श्रोता आर्थराइटिस से क्या समझे।
देखिए, एक आम बोलचाल में हम बोलें तो आर्थराइटिस का मतलब है जोड़ों की तकलीफ।
जी,
कोई भी जोड़ों की बीमारी अगर है तो वो आर्थराइटिस के अंतर्गत ही आती है। किसी भी प्रकार का जोड़ में कोई भी बीमारी का होना किसी न किसी आर्थराइटिस को इंगित करता है।
यानी ये जोड़ों की बीमारी है ख़ास तौर पर। हमारे श्रोता ये भी जानना चाहेंगे कि क्या इसे क्लासिफाई कर सकते हैं हम?
जी, वैसे तो आर्थराइटिस कई तरह की होती है। अगर हम साइंटिफिकली देखें तो इसके कम से कम अराउंड हंड्रेड टाइप के प्रकार हो सकते हैं, जिसमें कुछ कॉमन है। जैसे कि जो सबसे कॉमन है वो ऑस्टियोआर्थराइटिस है, जो जनरली जो एक एजिंग प्रोसेस की वजह से होती है, बुजुर्गों में अक्सर मिलती है, घुटने खराब हो जाते हैं चलते चलते और कई बार कूल्हों में भी असर आ जाता है, गर्दन में, हाथों के जोड़ों में और कंधों में भी ऑस्टियोआर्थराइटिस होती है।
हम्म,
ये उम्र से रिलेटेड आर्थराइटिस है जो कि समय के साथ वियर एंड टीयर के साथ हो रही है। जैसे हमारे बाल सफ़ेद हो रहे हैं या हमारे कैटरेक्ट कुछ भी बीमारियां हो रही हैं ओल्ड एज की, वैसे ही है। कुछ और कॉमन आर्थराइटिस में ऑटोइम्यून आर्थराइटिस भी आती हैं, वो एक सिलेक्टेड ग्रुप ऑफ पॉपुलेशन में होती हैं। ये यंग पेशेंट्स में भी होती हैं। ये ऑटोइम्यून डिसऑर्डर होते हैं। इसमें हमारी बॉडी के टिश्यू के अगेंस्ट ही एंटीबॉडी बनने लगती हैं और वो एंटीबॉडीज हमारे जो जॉइंट की कार्टिलेज है, जॉइंट की साइनोवियल मेम्ब्रेन है, उसको डैमेज करती हैं और धीरे धीरे जोड़ को पूरा खराब कर देती हैं। तो इस तरह की आर्थराइटिस में रूमेटॉइड आर्थराइटिस है, सोरियाटिक आर्थराइटिस है और भी कई प्रकार की ऑटोइम्यून आर्थराइटिस आती हैं।
जी जी।
फिर एक यूरिक एसिड भी एक कारण होता है। यूरिक एसिड का बढ़ा होना, जैसे आम लोग जानते हैं कि हर चीज़ को कई बार लोग कहते हैं कि यूरिक एसिड बढ़ा हुआ है, जोड़ों में दर्द हो रहा है हमारे, तो वो भी एक कारण होता है, लेकिन कम होता है।
हम्म
उसमें जोड़ सारे खराब नहीं होते, किसी किसी खास जोड़ पर असर होता है उसका। और इसके अलावा इंजरीज हैं, फ्रैक्चर्स हैं, ये भी एक बहुत बड़ा कारण है जो कि कई बार जॉइंट को खराब करते हैं और आर्थराइटिस का कारण होते हैं।
डॉक्टर गौरव गुप्ता, क्या आनुवंशिक कारण भी हैं?
अनुवांशिक कारण ज़्यादातर ऑटोइम्यून फॉर्म में होते हैं। जैसे मैंने बताया ऑटोइम्यून आर्थराइटिस होती हैं जिसमें कि आपके बॉडी के टिश्यू के अगेंस्ट ही एंटीबॉडी बनती हैं जो कि जोड़ों को खराब करती हैं। ये कई बार अनुवांशिक होता है। बाकी ऑस्टियोआर्थराइटिस अनुवांशिक नहीं होती है, वो एजिंग प्रोसेस है, अगर किसी के घर में ऑस्टियोआर्थराइटिस कॉमन है, ओल्ड एज में उनके माता पिता या दादी दादा को है, तो ज़रूरी नहीं उनको हो अगर वो अपना ख्याल रखें तो। यूरिक एसिड कुछ हद तक हो सकता है, इनबॉर्न एरर ऑफ मेटाबॉलिज्म होते हैं लोगों में, फैमिली में चलते हैं, लेकिन जनरली वो भी इतनी नहीं होती है। सिर्फ ऑटोइम्यून आर्थराइटिस ही अनुवांशिक हो सकती है।
डॉक्टर गौरव गुप्ता, हमारे श्रोताओं को बताएँ कि ये ऑस्टियोआर्थराइटिस क्या है, इसके खास लक्षण क्या हैं? आपने कहा है कि ये सामान्य तौर पर हो,
ये सबसे सामान्य प्रकार है आर्थराइटिस का, जो आपको हर फैमिली में देखने को मिल जाएगा। जैसे जैसे लोग एजड होते हैं उनके घुटने में, कूल्हों में दर्द होने लगते हैं, बैक में भी दर्द होता है कई बार, वो भी उसके जोड़ों में भी आर्थराइटिस होती है। तो ये वियर एंड टीयर आर्थराइटिस होती है। वियर एंड टीयर मतलब समय के साथ यूज़ करते करते चीज़ का घिसना। तो हमारे जो नी जॉइंट हैं वो हमेशा हमारे पूरे ज़िंदगी काम करते रहते हैं, हमारी बॉडी का वेट लेते हैं, हमारी सारी एक्टिविटी में हेल्प करते हैं। तो वो समय के साथ थोड़ा थोड़ा घिसते हैं उसकी कार्टिलेज। जब वो कार्टिलेज घिसती है तो उसमें पेन, स्वेलिंग और सब कुछ धीरे धीरे रहता है और हमारे जो कार्टिलेज घिसने की वजह से कई बार अलाइनमेंट भी चेंज होने लगता है। तो एक बार जब घुटने टेढ़े होने शुरू हो जाते हैं, अलाइनमेंट चेंज होना शुरू होता है, तो वो उसके बाद बहुत तेज़ी से बढ़ती है ये आर्थराइटिस। और ये घिसने का ही पूरा प्रोसेस है जोड़ के।
तो लक्षण क्या प्रकट होते हैं?
लक्षण में सबसे पहले तो पेन शुरू होते हैं लोगों को। ये आम है कि चलते चलते जी पेन हो रहा है, बैठ के आराम मिल जाता है, इस तरह के लक्षण होते हैं। फिर जब जैसे जैसे बढ़ता है सिम्टम, आपको स्वेलिंग भी दिखने लगती है, कई बार उसमें से आवाज़ भी आने लगती है जोड़ में से, और जोड़ टेढ़े होने लगते हैं। तो ये आम लक्षण है इसके।
हम ये भी जानना चाहेंगे आपकी क्या महिलाओं में और पुरुषों में कुछ अंतर है या समान रूप से पाया जाता है ये रोग?
महिलाओं में देखा जाए तो ये ज़्यादा होता है क्योंकि महिलाओं में समय के साथ उनका वेट भी ज़्यादा बढ़ता है, उनको पोस्ट मेनोपॉजल ऑस्टियोपोरोसिस भी होती है, हड्डियाँ कमज़ोर हो जाती हैं उनकी। उसके बाद उनके थोड़ा उठने बैठने का तरीका भी कई बार इतना ध्यान नहीं रखते हैं, मसल्स वीक होती हैं उनकी, तो जोड़ों पर ज़्यादा प्रेशर पड़ता है। जैसे मैं देखता हूँ कि जब मैं कई बार जोड़ों के ऑपरेशन करता हूँ तो उसमें महिलाओं की संख्या ज़्यादा होती है ओल्ड एज में, जिनके जोड़ के ऑपरेशन ज़्यादा होते हैं। मेल्स में जनरली जो बहुत एक्टिव मेल होते हैं या इस तरह के जॉब में होते हैं जिसमें कि बहुत ज़्यादा हाई एक्टिविटी लेवल है, उन्हीं को होता है। जनरली आमतौर पे मेल्स को इतना ज़्यादा नहीं होता नॉर्मल मेल्स में।
अब ये बताएँ हमारे श्रोताओं को कि ये रूमेटाइड आर्थराइटिस क्या है?
रूमेटॉइड आर्थराइटिस एक आर्थराइटिस का एक फॉर्म है जो कि ऑटो इम्यून वेराइटी है। ऑटो इम्यून मतलब आपकी बॉडी के इम्यूनिटी सिस्टम का गड़बड़ होना और आपके टिश्यू के अगेंस्ट एंटीबॉडी बनना और वो एंटीजन एंटीबॉडी कॉम्प्लेक्स मिलकर वो डैमेज करना टिश्यू को। तो ये रूमेटॉइड आर्थराइटिस का पूरा एक बैकग्राउंड है। ये यंग एज में हो सकती है क्योंकि ये ऑटो इम्यून होती है और यंग एज में ही कई बार शुरू हो जाती है। इसमें फीवरिश हो सकते हैं, इसमें फीवर फ्रैंक सिम्टम नहीं होता, बट पेशेंट कई बार जब ज़्यादा सीवियरिटी होती है तो फीवरिश फील कर सकते हैं। और इसका एक स्पेक्ट्रम है डिजीज़ का। ये डिजीज़ किसी भी इंटेंसिटी में हो सकती है। ज़रूरी नहीं है कि किसी को रूमेटॉइड आर्थराइटिस हो कि सारे जोड़ खराब हों। बहुत माइल्ड भी हो सकती है, मॉडरेट भी हो सकती है और बहुत सीवियर भी हो सकती है। सीवियर फॉर्म में लोगों के आप देखेंगे कि जोड़ पूरे टेढ़े हो जाते हैं कई बार। आप कई बार लोगों को देखेंगे कि जिनके यंग एज में जोड़ टेढ़े मेढ़े होना शुरू हो गए, जो हाथों के जोड़, कंधों के जोड़, तो वो सीवियर फॉर्म होती है आर्थराइटिस की, रूमेटॉइड की। बहुत से लोगों में, ज़्यादातर लोगों में माइल्ड फॉर्म में होता है। माइल्ड फॉर्म मतलब कि उनको लगता है कि पेन हो रहा है, स्वेलिंग भी आ रही है, बट वो थोड़ी बहुत दवाइयों से ही ठीक भी हो जाता है। तो ये एक स्पेक्ट्रम के रूप में है जिसमें हर किसी में अलग अलग इंटेंसिटी में हो सकती है ये, जिनको होती है।
डॉक्टर साहब, क्या केवल क्लिनिकली आप देख सकते हैं या कुछ जांच आप कराते हैं?
आर्थराइटिस का जैसे मैंने बताया पहला लक्षण ही जोड़ों में दर्द और सूजन का होना है। तो पहली चीज़ तो पेशेंट हमेशा अपने जोड़ों को दर्द को लेके आते हैं हमारे पास और वहीं से डायग्नोसिस बननी शुरू होती है कि भाई कोई आर्थराइटिस है इनको। अब कौन सी आर्थराइटिस है ये देखने के लिए सबसे पहले हम एक एक्सरे कराते हैं। बेसलाइन इन्वेस्टिगेशन है, पहला इन्वेस्टिगेशन है। उसमें एक्सरे में भी हम एक्सरे घुटने के खड़े होकर कराते हैं, कूल्हों के भी हम खड़े होकर कराते हैं ताकि वेट के साथ मालूम पड़े कि इसमें कितना चेंजेस आए हैं कार्टिलेज में। तो वेट बेयरिंग एक्सरे कराते हैं, उससे काफ़ी हद तक जोड़ का आर्थराइटिस का स्टेज मालूम पड़ जाता है कि भाई अभी कुछ एडवांस है या स्टार्टिंग है। इसके बाद अगर उन्हें हमें लगता है कि जोड़ों में सूजन ज़्यादा है और रेडनेस है या इन्फ्लेमेशन है, तो फिर हम उनका पूरा ऑटोइम्यून प्रोफाइल कराते हैं आर्थराइटिस का। और हमें लगता है कि सडन एक्यूट सिम्टम है किसी पर्टिकुलर जॉइंट में, जैसे ग्रेट टो, अंगूठे के जॉइंट, पैर के अंगूठे के जॉइंट में या नी में भी अगर बहुत रेडनेस स्वेलिंग के साथ सडन अटैक आया तो होता है यूरिक एसिड बढ़ा हो, तो ये यूरिक एसिड भी चेक कराया जाता है। इस तरह के कुछ ब्लड टेस्ट हैं और इन्फेक्शन के लिए भी रूल आउट करते हैं ब्लड टेस्ट से, और एक्सरेज हैं, इनसे ही डायग्नोसिस बन जाती है।
अब उपचार पर आते हैं डॉक्टर साहब, क्या का इलाज संभव है और किस हद तक?
इलाज पूरी तरह से संभव है और किसी भी तरह की आर्थराइटिस हो उसका स्टेज के हिसाब से इलाज होता है। जैसे कि ऑस्टियोआर्थराइटिस का हम लोग बात कर रहे थे कि ऑस्टियोआर्थराइटिस तो एजिंग के साथ होती है, तो ये एकदम से नहीं होती है, ये धीरे धीरे बढ़ती है। तो stage one, stage two, stage three, stage four ऐसे करके बढ़ती है। तो स्टेज वन और स्टेज टू में पेशेंट को कभी कभार सिम्टम रहते हैं काम करने में, चलने में, तो उस स्टेज में दवाइयाँ और एक्सरसाइज से ही ठीक हो जाते हैं लोग और उससे आगे बढ़ती भी नहीं है अगर आप केयर करें तो। लेकिन एक बार स्टेज थ्री पहुँचने के बाद जब आपके थोड़ा जोड़ों में टेढ़ापन आता है, फिर भी आप टेढ़े मेढ़े चलते रहते हैं, तो फिर ये तेज़ी से बढ़ती है और स्टेज फोर में पहुंच जाती है। उस स्टेज में सर्जरी ही एकमात्र ऑप्शन होता है। सर्जरी इसकी बहुत वेल टॉलरेबल है, बहुत अच्छे रिजल्ट्स हैं। पेशेंट पचास साल से लेकर नब्बे साल तक के मेरे पास आते हैं। मैंने नाइन्टी प्लस में भी ऑपरेशन किए हैं लोगों के, और पेशेंट बहुत अच्छा बाद में रेस्पॉन्ड भी करते हैं और उनकी लाइफस्टाइल बहुत चेंज हो जाती है। तो इसका जो इलाज है काफ़ी सफल है, ऑपरेशन भी बहुत सफल है इसका। जो बाकी के आर्थराइटिस हैं जैसे कि रूमेटॉइड है, रूमेटॉइड में थोड़ा सा अर्ली इंटरवेंशन जरूरी होते हैं क्योंकि ये थोड़ा सा ज़्यादा खतरनाक होती है। इसमें जोड़ बहुत तेज़ी से ख़राब होते हैं। कई बार पेशेंट यंग एज में ही तीस साल, पच्चीस साल या पैंतीस साल की उम्र तक आते आते ही सारे जोड़ खराब हो चुके होते हैं। तो इसमें जब पहले बार में सिम्टम आते हैं तभी बहुत तेज़ी से इसमें एक्शन लेने की ज़रूरत होती है। इसमें प्रॉपर डायग्नोसिस बनना बहुत ज़रूरी है और सही समय पर इसका दवाइयों से इलाज बहुत ज़रूरी है। तो वो दवाइयों से इसका आगे बढ़ना रुक जाता है, जोड़ों को खराब होना रुक जाता है। तो जो ऑटो इम्यून आर्थराइटिस है उसमें दवाइयों से इलाज होता है पहले, और जो ऑस्टियो आर्थराइटिस है उसमें एक्सरसाइज और प्रिकॉशंस ज़रूरी हैं।
जैसे आपने कहा कि युवा अवस्था में भी अब अधिकांशतः ये देखा जा रहा है और आपने कहा कि रूमेटॉइड आर्थराइटिस खासतौर से जो ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है उसकी बात आप कर रहे हैं, तो युवा अवस्था में ये ज़्यादा क्यों देखने को मिल रहा है?
ऑटो इम्यून आर्थराइटिस कई बार युवावस्था में मिलती है, इसका कोई लाइफस्टाइल से मतलब नहीं है, ना कोई मॉडर्न लाइफस्टाइल से ज़्यादा मतलब है। हाँ, कुछ फैक्टर्स हैं जैसे कि स्मोकिंग या पॉल्यूशन इसमें रोल प्ले कर सकते हैं, ये एक कोरिलेशन है, बट ज़्यादातर ये जेनेटिक होती है, जेनेटिक मेकअप आपका। और बाकी जो आर्थराइटिस है, ऑस्टियो आर्थराइटिस है या और जो प्रकार की आर्थराइटिस है, उसमें आजकल हमारी लाइफस्टाइल का कंट्रीब्यूशन है कि अगर आजकल सीडेंटरी लाइफस्टाइल है, अगर ओवरवेट है, तो ये कारण ज़्यादा हैं आर्थराइटिस के शुरू होने के। इसके अलावा इनएक्टिविटी या सबसे बड़ी चीज़ है कि आजकल जैसे हम अपनी इंजरीज को अगर इग्नोर करते हैं तो वो बहुत बड़ा कारण होता है जोड़ों के ख़राब होने का। कभी कोई छोटी मोटी इंजरी होती है, लिगामेंट टीयर है, मेनिस्कस टीयर है, तो उससे इंजरी को इग्नोर करके जो हमारी चलने का तरीका या उठने बैठने का तरीका चेंज हो जाता है, वो एक बहुत बड़ा कारण होता है बाद में आर्थराइटिस बनने का।
जी, आपने बताया कि मोटापा एक बहुत बड़ा कारण है और हमारी सेडेंटरी लाइफस्टाइल, थोड़ा बताएँ कि किस तरह से बचाव किया जा सकता है कि ये अवस्था ना आए कि हम घुटनों से चलने में लाचार हो जाएं या हमारे अन्य जोड़ हमें परेशान करें।
जैसे आपने बोला मोटापा एक सबसे बड़ा कारण है। एक तो आप ओवरवेट होना अवॉइड करें, ओवरवेट ना हो। उसके बाद थोड़ा एक्टिवनेस रहनी चाहिए। एक्टिवनेस से मेरा तात्पर्य है कि आप नॉर्मल रूटीन एक्टिविटी ज़रूर होनी चाहिए, एक नॉर्मल वॉक, नॉर्मल हल्का फुल्का व्यायाम, एक्सरसाइज ज़रूरी है। मतलब ज़रूरी नहीं है कि आप बहुत जिम करें या कुछ इस तरह से, नॉर्मल एक वॉकिंग भी अपने आप में कंप्लीट एक्सरसाइज है। इसके अलावा उठने बैठने में सावधानी, जनरली हम लोग उकड़ू बैठने से मना करते हैं इंडियन टॉयलेट स्टाइल में, क्योंकि एक बार जब जॉइंट पे ख़राब होने शुरू होते हैं तो वो पोजीशन थोड़ी सी ज़्यादा जल्दी ख़राब करती है जोड़ों को। और इसके अलावा अपनी इंजरीज़ को इग्नोर ना करें, जो छोटी मोटी कोई इंजरी होती है उसका समय पर सही इलाज कराएं। आपकी चाल नहीं बदलनी चाहिए बहुत दिनों तक, आप लंगड़ा के नहीं चल सकते बहुत दिनों तक, वो सबसे बड़ा कारण होता है स्टार्ट करने का, होने का आर्थराइटिस। इसके अलावा आपको लगता है कि आपके जोड़ों में सूजन है या आपकी फैमिली हिस्ट्री है आर्थराइटिस की, तो आपको अपने चेकअप जरूर करा लेनी चाहिए।
तो ये आपने बताया कि किस तरह से हम बचाव कर सकते हैं। आज के इस खास दिवस पर कोई संदेश आप देना चाहते हैं?
मेरा संदेश यही है कि आजकल जैसे हमारी लाइफस्टाइल चेंज हुई है, हम लोगों को बहुत ज़्यादा ऑफिस जॉब, इंडोर जॉब हमारी हो गई है शुरू, तो इससे हमारे जो मांसपेशियों में भी कमज़ोरी और इसके अलावा बहुत सारे लाइफ से रिलेटेड प्रॉब्लम्स हो रही हैं। तो उसके लिए अवॉइड करने के लिए एक तो हमें एक हेल्दी बैलेंस डाइट, एक रेगुलर एक्सरसाइज, और अगर आप ऑफिस जॉब में भी हैं तब भी थोड़े बहुत बीच बीच में मूवमेंट होने चाहिए आपके। इसके अलावा जंक फ़ूड या स्मोकिंग या एक्सेसिव अल्कोहल अवॉइड करना है, क्योंकि आजकल की लाइफ स्टाइल में सब बहुत ज़्यादा है। इससे बहुत फ़र्क पड़ता है, इससे डायरेक्ट रिलेशन है जोड़ों की दिक्कतों का। और अपनी इंजरीज को आप इग्नोर ना करें, उनको सही समय पे समय रहते इलाज कराएँ, क्योंकि इससे आपकी दिक्कत आगे आगे बढ़ सकती है।
तो डॉक्टर गौरव गुप्ता, आज आप इस कार्यक्रम में आए और बहुत ही महत्वपूर्ण बातें विश्व आर्थराइटिस दिवस के अवसर पर हमारे श्रोताओं के साथ आपने साझा की। आपका बहुत बहुत आभार, धन्यवाद।